हरिओम ओम गणेश। एक बार पुनः कर्मकांड बाय आनंद पाठक में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और जैसे बहुत लोगों ने, आप लोगों ने मुझे व्हाट्सअप किया है कि क्या हम अखंड दिया रख सकते हैं बिना कलश स्थापन के या बिना घट स्थापन के, और अगर क्या हम रखते हैं इस वर्ष तो क्या हमें प्रतिवर्ष अखंड दीपदान रखना पड़ेगा, अर्थात अखंड दिया रखना पड़ेगा नवरात्र के दौरान। अगर हम दिया रखते हैं तो उसकी क्या बाती जो है वो खड़ी होनी चाहिए या लेटी होनी चाहिए, पूरे अखंड दीपदान का विधान क्या है, आज आपका संशय मैं दूर करूंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए आप लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह अवश्य दबाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला संशय और सबसे पहला आपके मन का प्रश्न कि क्या हमने इस वर्ष अखंड दिया रखा तो क्या हमें हर वर्ष रखना पड़ेगा, क्योंकि बहुत लोग ऐसा मानते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शास्त्रों में ऐसा कहीं पर भी नहीं लिखा है कि अगर आपने एक वर्ष अखंड दिया रखा तो आपको हर वर्ष नवरात्रि में रखना पड़ेगा। अब ये मन में से बिल्कुल निकाल दीजिएगा। जैसी परिस्थिति होती है उस अनुसार चलना होता है। इस वर्ष आप सब तरह से प्रसन्न हो, आप मतलब काम करते हो तो आपके पास छुट्टियां भी है, एक अच्छा वातावरण है, पॉजिटिव। हो सकता है अगले साल ऐसी कोई परिस्थिति ना भी हो शायद, तो इसमें कोई मतलब भगवान ने ऐसा नहीं कहा है कि इस वर्ष करते हो तो आपको हर साल करना ही पड़ेगा। ये मन में से निकाल दीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी धर्म से ज़्यादा तो वहम से ही इंसान दुखी रहता है और मर भी जाता है। तो इस विषय में यही मेरा उत्तर है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अगर आप कर पाते हो दीपदान तो बहुत बड़ी बात है अखंड दिया रखने से, क्योंकि दीप में तो बहुत शक्ति है। हम ही तो बोलते हैं कि शुभम करो तो कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमोस्तुते। हर रोज एक दीपदान या एक दिया प्रज्वलित करने से अगर शत्रुओं की बुद्धि विनाश होती है तो आप स्वयं सोचिए कि अखंड दीपदान करने से कितना फल मिलेगा। और ये तो वैज्ञानिक तरीके तरीके से भी सिद्ध हुआ है कि अगर घर में जितना अधिक दीप प्रज्वलित रहता है, खास करके अखंड दिया रहते हैं, तो घर में जो भी नेगेटिव एनर्जी है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी। घर में रोग कारक जो बैक्टीरिया आदि होते हैं वह मर जाते हैं। विज्ञान ने भी माना है और हमारा ज्ञान तो हजारों लाखों वर्ष है। तो ऐसा मन में कोई चीज नहीं है, आप कर सकते हैं दीपदान। दूसरा प्रश्न कि क्या अगर हमने कलश स्थापना घट स्थापना नहीं की है फिर भी हम क्या दिया रख सकते हैं? जी हाँ, आप उसके अलावा भी दीप अखंड रख सकते हो। तीसरा आपका प्रश्न था कि हम दो दिए करें या एक दिया करें, अगर दो करते हैं तो क्या हम घी का करें या तेल का करें?
उसका उत्तर यह है कि हाँ, अगर आप चाहो तो दो अखंड दिए रख सकते हो। अगर दो अखंड दिया आपको रखना है तो माता रानी की राइट हैंड साइड, हमारी लेफ्ट हैंड साइड में गौ माता के घी का दीपक होगा। माता रानी की लेफ्ट हैंड साइड, हमारे राइट हैंड साइड में तेल का दीपक होगा, वो चाहे सरसों के तेल का हो चाहे तिल के तेल का हो। तो इस प्रकार से दो दीपदान रख सकते हो। अगर आप दोनों गौ माता के घी का अखंड दिया प्रज्वलित करना चाहते हो, अखंड दीपदान करना चाहते हो, रखना चाहते हो, तो दोनों घी के भी आप दीप रख सकते हैं, कोई दोष आदि नहीं है। अब जब दिया मान्य के अनजाने में बुझ जाए या जब आप दिए की बात को सही कर रहे हो उस समय अगर बुझ जाए तो उसमें सावधानी कैसे रखें, कुछ और मन में और वहम रखने की आवश्यकता नहीं है। जब भी आप मानिए कि गौ माता के घी का दीपक या उसकी बाती सही कर रहे हो, जैसे प्लकर से उस, उसको ऊपर लाना ये है वो है, तो उस टाइम पे क्या करें, थोड़ी देर के लिए एक और अतिरिक्त छोटा सा दिया प्रज्वलित कर लीजिए घी का, ताकि अगर वो दिया सही करते समय बुझ भी जाएगा तो ये दिया तो चल ही रहा है तो वो अखंड ही गिना जाएगा। और फिर जैसे ही वो बाती सही कर ली तो उसको प्रज्वलित कर लीजिए, उसको दो पाँच मिनट तक चले उतना ही दिया रखिए ताकि एज it is वो दोनों दिए चलने दीजिए। एग्जैक्टली वैसा ही जब आप तेल का दिया प्रज्वलित करने के बाद उसको सही करते हो, या जैसे आठ दस घंटे बाद एक दिन बाद जब उसकी बाती सही करते हो और शायद बुझ जाए अनजाने में ही, तो कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। उससे पहले एक और अतिरिक्त छोटा दस पंद्रह मिनट चले ऐसे तेल का दिया प्रज्वलित करे, फिर वो अखंड दिए की बाती सही करो ताकि वो गिनती में अखंड ही रहेगा। तो ये एक इसका समाधान है। दूसरा कि दिए की बाती खड़ी रखे या लेटी रखे, इसमें कोई चीज शास्त्र में वर्णित नहीं है। जिस दिन मुझे प्राप्त होगी अवश्य मैं बताऊंगा। हाँ, आपके कोई रीति रिवाज है उसको मैं मना नहीं कर सकता हूँ, आप अपने रीति रिवाज का आचरण कीजिए, उसको मैं मना नहीं कर रहा हूँ। लेकिन इसके पीछे सिर्फ ये तर्क और लॉजिक है। जैसे अगर अखंड दिया आपको आठ दस घंटे दो तीन चार पाँच दिन चलाना है तो आप खुद सोचिए, आप इतनी तो कितनी बड़ी बात जो खड़ी होती है वो बनाओगे कि वो अखंड दीपदान चल सके, वो नहीं चल सकेगा, क्योंकि खड़ी बात के ऊपर की जो बत्ती होती है या तो वो एक इंच हो कि दो या तीन तीन इंच से ज़्यादा तो वो बन ही नहीं सकती है। तो वो तीन इंच या एक इंच की जो खड़ी बात है वो तो जल्दी ही जल जाएगी, तो फिर वो अखंड दीपदान कैसे रहेगा, नहीं रहेगा। इसीलिए लेटी हुई बात इसलिए बनाई जाती है क्योंकि लेटी हुई बात आप देखिए जितनी आप चाहो उतनी लंबी बना सकते हो और धीरे से खींचने में भी इजी रहती है। तो अखंड दीपदान के लिए अधिकतर इसीलिए लेटी हुई बात बनाई जाती है ताकि उसकी लंबाई ज़्यादा रहती है, उसके पीछे की लंबाई में उसको घी तेल जो भी है वो प्रॉपर एक जो होता है पोषण प्राप्त होता रहता है। उसी वजह से वो लिया दिया खड़ी बात के कंपैरिजन में लंबी बात का दिया अधिक लंबा चलता है। लेकिन कहीं पर ऐसा नहीं है कि यही बात कीजिए यही बात मत करें, ऐसा कुछ नहीं है। चाहे खड़ी बात हो चाहे लेटी बात हो, मूल क्या है, दिया करना, अखंड दिया प्रज्वलित रखना, ये है। तो ये भी एक आपके प्रश्न का समाधान है। अब एक और चीज इसमें जो काफी ध्यान रखनी है कि जब आपने एक बार दिए का स्थापन कर दिया, अब स्थापन का मतलब क्या है, जब आप दिया प्रज्वलित करती हो तो मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा सजेशन दूंगा, जैसे कि जहां पर आप दिया रखने वाले हो वहां पर एक त्रिकोण बनाइए या फिर स्टार बनाइए, जो छह कोनों वाला स्टार है वो बनाइए, बीच में एक टीका लगाए चंदन या कुमकुम का और उसके ऊपर आप दिया रख लीजिए, चलेगा। अगर ऐसा नहीं करना है, मन में कोई कंफ्यूजन है, चिंता मत कीजिए, आप जैसे मैंने कहा दिशा के अनुसार दिया रख दीजिए, उस अखंड दिए के आगे पुष्प और अक्षत रख लीजिए, अर्थात पुष्प और चावल रखिए, फिर दूसरे दिन वह लेकर पवित्र जगह पर विसर्जित कर दीजिएगा। एक चीज ये करनी है। लेकिन जो मूल सावधानी क्या रखनी है, जो हम देखते हैं कि एक बार अगर आपने अखंड दिया रखा है जिस दोनों साइड पे, ठीक है कि मतलब कुछ कारणों की वजह से थोड़ा बहुत आपने दिए को इधर या उधर खिसकाया, चलेगा, लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं, एक बार दिया कर लिया, फिर इसको आज यहाँ से उठा के वहां रख दिया, वहां से उठाकर यहाँ रख दिया, ये चीज कभी नहीं कर सकते हैं। जहां जो एक बार स्थापन कर लिया मतलब कर लिया, उसको फिर बार बार यहाँ से वहां हटाना, यहाँ ले जाना, ये चीज़ें गलत है, उससे दोष लगता है। तो ये एक सावधानी थोड़ी बरतनी चाहिए अखंड दीपदान के समय में। दूसरा एक, जब आप दीप प्रज्वलित करते हो अखंड दीपदान, जैसे मैंने कहा दो दिए आप पहले से रेडी कीजिए, एक गौ माता के घी का, एक तेल का। लेकिन जब प्रज्वलित करने की बात आए तब सदैव पहले दिया गौ माता के घी का प्रज्वलित करे और उसके बाद ही तेल का दीपक प्रज्वलित करे। ऐसा नहीं है कि कोई भी हम अपने मन के अनुसार चल सकते हैं। पहला दिया गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित करे और फिर तेल का दीपक प्रज्वलित करें। जब प्रज्वलित करते हैं तब आप कोई भी श्लोक बोलिए, आपको जो भी आए, जैसे ओम शुभम करोतु कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमोस्तिते, या फिर अग्नि ज्योति रवि ज्योति चंद्र ज्योति तथैव च उत्तमः सर्वज्योतीनां दीपोऽयं प्रतिगृह्यताम, कोई श्लोक ना आए। ओम दीप नारायणाय नमः, दीप को भगवान नारायण का स्वरूप माना गया है और कर्म के साक्षी स्वरूप में भी दीप को माना गया है। और अखंड दिया भी इसलिए किया जाता है ताकि नौ दिनों तक आप माता रानी के सामने जो भी अनुष्ठान मंत्र जाप स्तोत्र करते हो उसके साक्षी दोनों दीप होते हैं, जो हमारा कर्म भगवान तक पहुंचाते हैं और उसी का शुभ फल हम यहाँ पर भुगतते हैं। इसलिए अखंड दीपदान करना चाहिए। मैं इस अखंड दीपदान के विषय में आपको कुछ कुछ उदाहरण भी दूंगा। आप नोटिस कीजिएगा, जहां जहां पर वर्षों से अखंड दीपदान है, जिस घर में वर्षों से अखंड दीपदान है, उस घर में धीरे धीरे दुख, दरिद्रता, क्लेश, कलह सब समाप्त हो जाएगा। जैसे जैसे उस दीप की ज्योति की जो शक्ति है वो घर में एक वाइब्रेशंस के स्वरूप में फैलने लगेगी, उस घर के सारे क्लेश, कष्ट, vastu दोष, ग्रह दोष, पितृदोष धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे। हम ठीक है, नित्य अखंड दिया ना रख पाए, लेकिन नौ दिन अवश्य कोशिश प्रयत्न करना चाहिए। मैं कहूँगा वो भी ना कर पाए कोई चिंता नहीं, जब आप सुबह या जब आप कोई भी पूजा पाठ मंत्र जाप आदि का अनुष्ठान करते हो, एटलीस्ट उतने समय तक वो दिया अखंड रहे ऐसा प्रयत्न भी करना चाहिए। क्योंकि अग्नि की ज्योति, रवि जी की, रवि की ज्योति, चंद्र की ज्योति, उत्तम सर्व ज्योति नाम दीपोयम, इन सभी ज्योतियों में जो एक घर के लिए जो सबसे उत्तम ज्योति होती है वह है दीपोयम प्रतिगृह्यताम, वो है भगवान दीप की, दीप नारायण की। शुभ करने वाला शुभम करोति कल्याणम, कल्याण करने वाला, शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा, स्वस्थ आयु आरोग्य देने वाला, संपदा संपत्ति देने वाला, शत्रु बुद्धि विनाशाय, शत्रुओं की बुद्धि या शत्रु समान जिसकी बुद्धि है उसका क्षय करने वाला, शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमस्तुते, ऐसे दीप की ज्योति को हम नमस्कार करते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है, आप अखंड दिया रख सकते हो नौ दिनों तक, कोई दिक्कत नहीं है, उसका अलग से कोई विधि विधान आदि नहीं है, सिर्फ जो जो चीजें मैंने बना बताई है वही उसका आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा हर रोज दोनों दियों के आगे पुष्प रखना है, अक्षत चाहे तो रख सकते हो, मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि दिए के आगे सुंदर सी रंगोली भी आप बनाइए। फिर रंगोली ठीक है दो तीन दिन का दिन तक आप चाहे तो रखिए, लेकिन जो पुष्प है वो सूख जाएगा, सूखा हुआ पुष्प फिर फिर से दो तीन दिन या नौ दिन तक नहीं रखना चाहिए, दूसरे दिन फिर से आप रखिए नया पुष्प। इस प्रकार से अखंड दीपदान अवश्य ही आप अपने घर में माता रानी के सामने कर सकते हो, कोई दोष आदि नहीं है और ना ही किसी प्रकार का वहम आदि। फिर भी अगर आपका कोई उचित प्रश्न हो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं प्रयत्न करूंगा उसका उत्तर देने के लिए। ये था आज का विषय और वीडियो। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव, जय माता दी। नवरात्रि की सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं।